नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे इसमें जो कैपेसिटर लगते हैं, यानी जो रिले के ऊपर जो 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 कैपेसिटर लगे होते हैं वो क्यों लगते हैं और इसका रीज़न क्या है, आज की वीडियो में इसे आप डिटेल से समझेंगे। देखिए, सबसे पहले ये समझें कि कोई भी stabilizer अगर डिज़ाइन किया जाता है उसे वोल्टेज को कवर करने के लिए किया जाता है कि अगर बहुत अधिक है तो उसे जो है उस लेवल पे कर दे, या बहुत डाउन है तो भी उस लेवल पे कर दे, यानी 220 मेंटेन करने के लिए वोल्टेज को कवर करने के लिए stabilizer बनाए जाते हैं। वो चाहे हमारा 60 वोल्ट से हो, चाहे 70 वोल्ट से हो, चाहे 90 वोल्ट से हो, लो वोल्टेज लेवल, और हाईएस्ट वोल्टेज 300 हो या 440 वोल्ट हो, जैसे डबल फेस के भी बनते हैं। तो ये जो बीच में वोल्टेज है इस दोनों के 440 और 300 और ये जो 50 वोल्टेज के बीच में वोल्टेज है वो हमारा 220 वोल्ट है, यानी 200 से 220, जिसे आप यूपीएस में देखते होंगे 180 से 260 लिखा होता है। तो 180 से 260 जो है उसका मिनिमम और मैक्सिमम वोल्टेज है जिस पे वो ऑपरेट होता है, वो चाहे कंप्यूटर हो या अदर डिवाइस हो। अब ये क्या है कि अब इसमें देखिए कोई भी सेंसिटिव अगर इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस है तो उसे चलने के लिए कांस्टेंट वोल्टेज होने चाहिए। stabilizer में क्या है, जो कि रिले यूज किए गए हैं, तो निश्चित है कि इसके बीच में फ्लक्चुएशन होना स्वाभाविक है, क्योंकि जैसे वोल्टेज हमारे ट्रिप होंगे या कम या अधिक होंगे तो उस बीच में जो फ्लक्चुएशन होगा वोल्टेज का, उस फ्लक्चुएशन से स्पाइक वोल्टेज बनते हैं। स्पाइक वोल्टेज बहुत ही ख़तरनाक डेंजर होते हैं। जैसा कि पावर सप्लाई में देखते हैं आप, बहुत जगह पे PF लगे होते हैं जो हाई वैल्यू के लो वैल्यू के दोनों टाइप के PF होते हैं, जिनमें उनका यही सेम काम होता है कि जैसे लो स्पाइक है या हाई स्पाइक है तो उसे जो है ग्राउंड करने का काम करते हैं। लेकिन बार बार अगर कहीं पे किसी कैपेसिटर को काम करना पड़ता है, मतलब स्पार्क स्पार्क हुआ और स्पार्क से जो स्पाइक बना, तो उसमें क्या होता है, फॉल्ट होने का ज़्यादा चांसेस रहता है और इसी कारण से इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के जो पावर सप्लाई फॉल्ट होते हैं या अदर भी जो है फॉल्ट उसमें आने का जो है ज़्यादा चांस रहता है कि जैसे सॉफ्टवेयर से रिलेटेड भी फॉल्ट आ जाते हैं, क्योंकि जो हमारे नॉर्मल वोल्टेज होते हैं, जो सबसे छोटे वोल्टेज, उसमें जब तक प्योरिटी नहीं होगी, अगर प्योरिटी में ज़रा सा भी रिपल्स की प्रॉब्लम होती है तो हमारा सॉफ्टवेयर में डाटा क्रैप्टिंग का इशू आ ही जाता है और रीज़न यही होता है कहीं ना कहीं से जो हमारे वोल्टेज शुद्ध रूप से नहीं होते हैं। तो उसका रीज़न यही होता है जो कहीं पे लूज कॉन्टैक्ट, स्पार्किंग, जैसा कि मैंने पीएफसी पावर सप्लाई में बताया था, पावर सप्लाई का फॉल्ट होने का सबसे ज़्यादा रीज़न यही होता है अगर वहाँ पे हाई वोल्टेज नहीं है तो वहाँ बहुत सारे रीज़न ऐसे होते हैं कि कहीं कहीं पे जो है केबल कनेक्शन जुड़े होते हैं, लेकिन वहाँ पे स्पार्क जो है ऑलरेडी स्टार्ट रहता है। और वो कैसे पता लगता है, जब आप उसे टच करेंगे, छुएंगे तब पता लगेगा, क्योंकि वहाँ हीटिंग इशू होती है, या तो आप डीएसओ से ऑसिलोस्कोप से देखेंगे तो भी उसके जो है करंट के वेव शेप को देख पाएंगे। तो यहाँ पे भी जो है इसको समाप्त करने के लिए ये PF यूज किए जाते हैं। जैसे यहाँ पर देखेंगे बीच वाला पोल है और ये एनसी है, ये एनओ है। एनओ पे जो है दो दो PF लगे होते हैं। यहाँ पे थ्री के थ्री यानी ये 250 वोल्ट के होते हैं सब जितने भी पीएफ लगे हैं, लेकिन इनमें क्या है कि 3.3 जो हमारा ये पीएफ है 250 वोल्ट, यहाँ पे एनसी और पोल से एक और यहाँ पे पोल से एनओ पे जो हमारा दो पीएफ लगे। फिर यहाँ पे आ जाएंगे तो पोल से एनओ पे दो पीएफ, यानी यहाँ पे भी पोल से एनओ पे दो पीएफ और यहाँ पे भी पोल से एनओ पे दो पीएफ। फिर इसके बाद नेक्स्ट नीचे आते हैं तीसरे रिले में, यहाँ पर देखेंगे एनसी और एनओ के बीच एक पीएफ लगा है जो कि इन सारे वैल्यू से डिफरेंस है, वो है पॉइंट टू टू, ये ढाई सौ वोल्ट का पीएफ है। और नेक्स्ट यहाँ पे आते हैं पोल से और एनओ पे जो कि थ्री के थ्री है। जैसे यहाँ पर दो यूज किए गए थे, यहाँ पे एक ही यूज किया गया है। इसका रीज़न ये है कि यहाँ से आउटपुट हमारा सप्लाई आउट हो जाता है। ये लास्ट रिले है, इसके बाद यहाँ पे जो है ऑटो कट का ये रिले हो जाता है। तो इसी तरीके से आप देखते हैं कि जब कभी भी इनमें जो है रिले चेंजिंग, यानी जब रिले चेंज होता है, चेंज ओवर के टाइम जो फ्लक्चुएशन होता है, फ्लक्चुएशन से जो स्पाइक बोल्ट बनते हैं वो कहीं नुकसान ना हो, यानी या रिबूट ना हो, कंप्यूटर चल रहा हो या कोई फिर से रिस्टार्टिंग प्रॉब्लम ना हो, उसे कवर करने के लिए, उसे समाप्त करने के लिए इन सारे पीएफ को यूज किया जाता है। तो ज़्यादातर रीज़न यही है कि जब किसी भी वोल्टेज में ज़रा सा भी फ्लक्चुएशन होगा तो निश्चित है उसमें स्पाइक बोल्ट बनेंगे। स्पाइक बोल्ट बहुत ही डेंजर और ख़तरनाक होते हैं, क्योंकि ये जो है अक्सर पावर सप्लाई को डैमेज कर देते हैं और हमारे जो सेंसिटिव है, जैसे पावर पावर से रिलेटेड जो भी जहाँ पे यूज किए गए हैं वोल्टेज, उनमें जो है ये घुस के जो है रिपल्स के रूप में भी अगर ये समाप्त ना हो पाए तो कहीं ना कहीं जो है आगे कई प्रॉब्लम क्रिएट कर देते हैं, जैसा कि मदरबोर्ड डेड भी हो सकता है या जितने भी सेंसिटिव डिवाइस हैं उनके लिए ही बहुत बड़ा ख़तरा है। अगर बार बार ट्रिप हो रहा है, बार बार ट्रिप हो रहा है आपके घर में, तो उस समय जो है इस पे ये पीएफ का बहुत ही ज़्यादा काम होता है। और आप कभी-कभी देखते होंगे पीएफ फॉल्ट क्यों होता है। पीएफ फॉल्ट होता है इसी कंडीशन में जब किसी रिले को बार-बार काम करना होता है तो उसमें लोड इस पीएफ पे आ जाता है, क्योंकि अगर अचानक कभी-कभी तो कोई बात नहीं, लेकिन कहीं-कहीं उसमें मान लीजिए वायर में लूज कंटेक्ट है और ये कभी पकड़ रहा है कभी छोड़ रहा है, जैसे इस टाइप से हो रहा है, तो वहाँ पे भी जो है ये प्रॉब्लम आता है। बल्कि stabilizer में ऐसा कि नहीं है कि आपके रिले फॉल्ट हो, रिले फॉल्ट हो सकता है लेकिन ऐसा नहीं कि रिले फॉल्ट हो। ये जहाँ से इसका इनपुट जुड़ा हुआ है, इनपुट क्या हुआ, ये आउटपुट है, ये इनपुट है, ये सप्लाई जहाँ से जुड़ी हुई है मेन से, चाहे वो पोल से भी हो सकता है, वहाँ भी लूज कंटेक्ट हो सकता है, या जहाँ से जोड़ा गया है, जहाँ से स्विच है या कहीं से भी, तो भी ये सारे प्रॉब्लम इसमें आते हैं। ये सारी चीज़ें आप मल्टीमीटर से नहीं देख सकते, ना ही वैसे देख सकते हैं। उसे हीटिंग के रूप में आप देख सकते हैं कि उस जॉइंट पे हीट है कि नहीं है, क्योंकि हीट नहीं होना चाहिए। और लूज कंटेक्ट नहीं होना चाहिए। अगर रिपल्स देखना हो तो आप डीएसओ से भी देख सकते हैं, उससे आपका क्लियर हो जाएगा कि इस समय हमारे जो साइन वेव वेव इन हो रहे हैं वो कैसे हैं, उनका रूप कैसा है, तो उससे भी पता लग जाएगा। क्योंकि जितने बार वो ऑफ होंगे या छूटेगा पकड़ेगा तो उसमें जो स्पाइक वोल्टेज है वो आपको ग्राफ के रूप में दिखाई देंगे टीएसओ पे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था जो कि इम्पोर्टेंट था ये बताने के लिए आपको कि कोई भी पावर सप्लाई है तो उसमें क्या होता है कि शुद्धता होनी ज़रूरी है। चाहे आप डीसी बनाते हैं तो डीसी मैंने पावर सप्लाई पे बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, उसमें हम आपको बताने का पूरा प्रयास किए हैं कि जितना अच्छा वोल्टेज होगा, शुद्ध होगा, यानी एनर्जी जितनी प्योर एनर्जी होगी उतना ही रिस्पांस उसका मस्त होगा, उसमें फॉल्ट लाइफ टाइम नहीं आने का होता है। ज़्यादातर फॉल्ट क्रिएट इसी से होता है, पावर सप्लाई फ्लक्चुएशन से या पावर सप्लाई अच्छी डिज़ाइन ना होने के कंडीशन में। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों, और देखते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसके और भी डिटेल बताते हैं, थोड़ा थोड़ा बता रहे हैं कि जिससे बहुत सारी जानकारी आपको मिलेगी। आगे इसमें भी बहुत सारे हैं, कोर के बारे में हुआ, रिले के बारे में हुआ, रिले की जो वोल्टेज है उसके बारे में हुआ, रिले के एम्पियर के बारे में हुआ, और एमसीबी कहाँ पे कितने एम्पियर के लगाने चाहिए, ये टर्मिनल स्ट्रिप कितने एम्पियर के होने चाहिए जिससे जॉइंट गर्म ना हो। ऐसा नहीं कि चाहे छोटा या बड़ा कोई भी लगा दें, सबके एक इसमें जो वायर यूज किए जाते हैं उसके गेज कैसे होने चाहिए, किसी stabilizer को डिज़ाइन करने के लिए कैसे कैसे तो उसमें क्या क्या सावधानी होनी चाहिए, किस वायर का यूज करना चाहिए, उसकी वायरिंग कैसे की जाए एकदम फ्रेश फिनिशिंग तरीके से, कि एक कम्पैक्ट छोटे तरीके से कम वायर में और अच्छा रिस्पॉन्स दे। तो इन सारी चीज़ों को हम स्टेप वाइज देखेंगे। अभी ये तो थोड़ा लॉन्ग टॉपिक चलेगी पूरा डिटेल से। तो आगे हम दूसरा भी टॉपिक ला रहे हैं, लेकिन फ़िलहाल इस बीच बीच में इसको देते रहेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों, और देखते रहिए। और इसमें देखें और भी थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है एमसीबी में। जैसे ये बाईपास एमसीबी है और ये मेंस एमसीबी है, जहाँ पे वोल्टेज इन होते हैं वो मेंस है हमारा। इसके इंटरनल भी जो है ये स्पार्क होता है, कभी-कभी ये गर्म होके हीट होके गिर जाता है बार-बार, और हम फिर इसे उठा देते हैं। तो इसके अंदर जो फ्लक्चुएशन हो रहा है वोल्टेज का, उसका भी इफेक्ट यहाँ पे पड़ता है। तो ये उस, उस कंडीशन में ये पीएफ जो है अधिक टाइम काम करते हैं, और जिससे हमारी वोल्टेज को कवर करने का पूरा प्रयास करते हैं कि वहाँ पे फ्लक्चुएशन ना हो, जो भी इससे डिवाइस चल रहे हैं घर में। तो इस सब सारी चीज़ों को कवर करने के लिए ये सारे पीएफ लगे होते हैं। यानी किसी भी तरीके से वोल्टेज में जो फ्लक्चुएशन होते हैं उसको जो है स्पाइक बोल्ट ना बन पाए, यानी बीच में जो है कट नहीं होगा, यानी उतने देर में एक माइक्रो सेकंड में ये पीएफ कवर करके फिर वापस हो जाएगा।
तो उसमें डिले नहीं होगा। तो हमारा जो साइकिल है वो वेब साइकिल में जो स्पाइक ऐसे नोक टाइप बनता है वो चीज़ें थोड़ा सा लो टाइप बन के उसमें उतना वो नुकसान नहीं होता है। तो सब कंडीशन में यही देखा जाता है, इसीलिए जो है इसको लगाया जाता है पीएफ को। और हम इसे डीएसओ पे भी दिखाएंगे कि बिना इसके वोल्टेज को चेंज करके देखें और इस कंडीशन में यानी जो पीएफ लगा है उसके दोनों के वेव फॉर्म में कितना अंतर होता है, जो हमारी 220 वोल्ट की साइकिल होती है उसमें क्या डिफरेंसेस होते हैं उसे प्रैक्टिकली में देखेंगे। लेकिन पहले थ्योरिकल को आप समझें, ये काफ़ी काम करेगा। जब आप किसी असेंबल कर रहे stabilizer में इस चीज़ को देखेंगे और उसे सावधानी से बढ़िया से असेंबल करने का प्रयास करेंगे। तो क्योंकि इस पे पूरे घर की जो सप्लाई डिपेंड होती है, इसलिए इसे जितना अच्छा से अच्छा हो उसे डिज़ाइन करना चाहिए। इसीलिए मेरा यहाँ पे बताने का जो पूरा उद्देश्य है, यही उद्देश्य और पर्पज़ है कि जो है जो भी डिज़ाइन किया जाए उसे बढ़िया से डिज़ाइन किया जाए, क्योंकि इसी पे सारे लोड डिपेंड होते हैं घर के।